सभी दोस्तों को रजनी का प्यार भरा नमस्कार। तो दोस्तों, पिछले कुछ दिन मेरे लिए बहुत मुश्किल बीते हैं, या यूँ कहूँ मेरे करियर के लिए बहुत मुश्किल बैठ बीते हैं, लेकिन ईश्वर की कृपा से अभी सब कुछ सॉर्ट आउट हो गया है। तो मैं आपके साथ में ये सब कुछ क्यों शेयर कर रही हूँ, उसका रीज़न ये है कि जितने भी नए यूट्यूबर हैं उनको शायद इस वीडियो से कुछ हेल्प मिले और वो जो गलतियाँ कर बैठते हैं वो ना करें। तो मैं आपको बताऊं, 16 अगस्त की बात है, आप सबके लिए एक रेसिपी वीडियो शेयर कर रही थी, शूट कर रही थी, जिसमें कि मैंने जन्माष्टमी की कुछ रेसिपी शेयर की थी। लगभग मैं चार रेसिपी ही, चौथी रेसिपी मैं शेयर कर रही थी, शूट कर रही थी, उसके ऊपर काम चल रहा था। उतने में ही यूट्यूब की तरफ से मुझे बैक टू बैक 13 मेल आए और मैंने मेल देखे, मैंने देखा कि थोड़ी देर के बाद में देखती हूँ, रेसिपी अपनी कंप्लीट की। उसके बाद में मैंने जब मेल देखे तो मेरे होश उड़ गए। मुझे यूट्यूब ने 13 वीडियो पर, एक नहीं दो नहीं 13 वीडियो पर भेजी थी कम्युनिटी गाइडलाइन Strike. पहली बार एज अ वार्निंग उन्होंने मुझे भेजी थी, लेकिन वो देख करके मतलब मेरे होश उड़ गए थे कि मैं क्या करूं और क्यों भेजा है, किस लिए भेजा है। 2 या 3 साल पुराने जो भी वीडियो थे उनमें से 13 वीडियो ऐसे उन्होंने देखे कि जिस पर हार्मफुल, वायलेंट और डेंजरस कंटेंट मैंने बनाया है। इस बात से तो आप भी इत्तेफाक नहीं रखेंगे कि क्या मैं ऐसा कंटेंट बनाती हूँ या आज तक आपने देखा है, बिल्कुल नहीं ना। अलग-अलग तरीके का कंटेंट होते हैं, मेरा कंटेंट ऐसा नहीं था। बहरहाल जब उन्होंने मुझे इस चीज़ के लिए Strike भेजी तब मुझे बहुत ज़्यादा मतलब खुद को संभालने में टाइम तो लगा, 1-2 घंटे ऐसे ही निकल गए, लेकिन उसके बाद में थोड़ा सा स्टेबल होकर के, थोड़ा सा कूल डाउन होकर के जब मैंने सोचा तब मेरी समझ में आया कि मेरी गलती तो कुछ थी नहीं और ना ही मेरा ऐसा कंटेंट है। इसके अलावा 1-2 चीज़ें उन्होंने और बोली थी जो कि मेरे आ, उनकी पॉलिसी से बिल्कुल अलग थी, कि मतलब मैंने उनकी नियम जो भी दिए हैं या पॉलिसी जो भी है वो मैंने नहीं तोड़ी थी। तो मैंने उसके लिए इमीडिएटली तुरंत अपील की, लेकिन ये सब कुछ कैसे कर पाई जब मेरा कूल माइंड हो गया। किसी भी सिचुएशन को हैंडल करने के दो तरीके होते हैं कि कोई भी सिचुएशन आई है या तो हम एकदम से उसमें बह जाएं, दूसरा तरीका ये होता है कि खुद को संभालें और फिर उसके ऊपर आगे का क्या सोच करना है वो सोचें। तो मैंने वही किया कि अब जो होना था वो तो हो गया, अब इससे निपटा कैसे जाए वो मैंने सोचा। तो मैंने उसको पूरा अच्छे से पढ़ा, फिर मैंने इमीडिएटली उन सभी वीडियोस पर अपील की। उसके बाद में मैंने अपना बाकी का वीडियो कंप्लीट किया। मुझे मार्केट जाना था, मुझे शॉपिंग करनी थी कान्हा जी के लिए, क्योंकि अगले दिन जन्माष्टमी थी। लेकिन दिमाग में कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें चल रही थी, मेरा दिमाग फिर भी बहुत ज़्यादा परेशान था और मुझे ये था कि जो मैंने अपील की है, मैंने मेल किए हैं और मैं टीम से जो बात कर रही हूँ, मुझे इमीडिएटली कोई रिस्पॉन्ड करे, लेकिन कोई रिस्पॉन्ड तुरंत नहीं कर रहा था। नेक्स्ट डे मेरी सुबह से लेकर के वहाँ पर यूट्यूब टीम से बात होती रही। लगभग एक हफ्ते तक मेरी लगातार बात करने के बाद में उन्होंने रिव्यू किया है और उनको मेरा ऐसा कंटेंट जो भी उन्होंने बोला था वो नहीं नज़र आया। जो चीज़ें भी उन्होंने मेरे ऊपर मतलब मुझे जिसकी वजह से स्ट्राइक दी थी वो कोई चीज़ नहीं मिली। मैं आपको फिर वन वीक तक वीडियो अपलोड ना करने की पनिशमेंट भी दी जाती है और भी सा, कई सारी चीज़ें हैं, तो वो सारी चीज़ें मेरे साथ में नहीं हुई, लेकिन जो वार्निंग थी मेरे लिए वही बहुत बड़ी थी। वार्निंग स्ट्राइक हट गई है। मैंने आप सबके साथ में अपडेट भी किया था किसी वीडियो में कि मैं बहुत जन्माष्टमी वाले वीडियो में इनफैक्ट शेयर किया था कि मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, आप सब प्रे कीजिए और कि मैं उससे निकल जाऊँ। फाइनली ईश्वर की कृपा से, आप सबके प्यार से मैं उस चीज़ से बाहर निकल गई हूँ। और आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने मेरे लिए प्रे की, और मेरे ईश्वर का धन्यवाद, मेरे कान्हा जी का धन्यवाद करूँगी मैं अलग तरीके से। आज मैं बहुत खुश हूँ कि मतलब ये परेशानी से मैं बाहर निकल आई। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त को मेरे पास ये खबर आई कि मतलब वो स्ट्राइक हटा ली गई है, मेरे चैनल से शो भी नहीं हो रही थी। तब मैंने सोचा कि चलो मैं कान्हा जी के लिए कुछ स्पेशल बना करके भोग लगाऊं। तो आज मैं बना रही हूँ पंच भोग, यानी कि पांच तरह के भोग मैं कान्हा जी को बना करके लगाने वाली हूँ, वो भी आपके साथ में शेयर करूँगी। और साथ ही नए यूट्यूबर जितने भी फ्रेंड हैं मेरे, मैं उनसे भी बोलूँगी कि आप सब जो लिंक शेयर करते हैं और जो बोलते हैं ना कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मेल मेरे पास डेली लगभग कितने सारे आते हैं, आप इंस्टाग्राम पर भी डी डीएम करते हैं, इसके अलावा आप चैनल पर जाकर भी बोलते हैं और लिंक भी छोड़ते हैं, तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। अगर आपका कंटेंट अच्छा है, अगर आप मेहनत कर रहे हैं, कंसिस्टेंस हैं अपने काम में और आपके कंटेंट में लगता है लोगों को पसंद आता है, तो आपको किसी से भी कुछ हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, बस आप मेहनत के साथ में काम करते रहें। हैं कि आपको जल्दी सक्सेस मिल जाए या जल्दी आप ऐसा करके, अगर आप केवल पैसा कमाने की पॉइंट ऑफ व्यू से आप यही सोच करके यूट्यूब पर आ रहे हैं तो ऐसा ना करें, और यही सोच करके अगर आप कंटेंट बना रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि होता क्या है ना, जब हमारी उम्मीदें टूटती हैं तो बहुत मुश्किल होता है। मुझे यूट्यूब तब से कर रही हूँ, डेढ़ साल मैंने बिना एक भी रुपया कमाए मैंने यूट्यूब पर कंटेंट बनाया है, क्योंकि मुझे अपने प्रोफेशन से प्यार है। मुझे ऐसा था कि मतलब मैं कुछ कर रही हूँ लोगों के लिए जिससे कि उनको फ़ायदा हो रहा है, वो कुछ सीख रहे हैं, उनको कुछ मिल रहा है ऐसा देखने के लिए जिससे उनकी लाइफ भी बेहतर होती है। तो मैंने ये सोच करके कंटेंट बनाना शुरू किया और मेरी चीज़ें जो भी मुझे आती हैं वो लो, लोगों तक पहुँचे। मैंने सिर्फ इसलिए कंटेंट बनाना शुरू किया था और आप सबने पसंद भी किया, इसी वजह से मेरा चैनल भी मोनेटाइज हुआ, उसने ग्रोथ भी की, है ना। तो आप सबके लिए भी मैं यही कहूँगी कि ऐसे लिंक वगैरह ना छोड़ें, क्योंकि उससे आपके चैनल के लिए भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी मैं आई हूँ बाहर से पाठ से, और अब मैं थोड़ा सा रेस्ट करूँगी दस मिनट, उसके बाद में मैं बनाऊँगी कान्हा जी के लिए भोग।
दोस्तों मैं आ गई हूँ किचन में और अब किचन में आने के बाद में मैं बनाऊँगी भगवान जी के भोग। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में लिया है देसी घी और देसी घी मैंने ज़्यादा करके लिया है, यानी कि एक कप के करीबन देसी घी लिया है। और इसमें वन एंड हाफ़ कप मैंने डाला है बेसन और बेसन को डाल करके मैं अच्छे से भून रही हूँ बिल्कुल धीमी आंच पर। बेसन को इतना भूनना है जितना कि इसका कलर चेंज हो जाए और इसमें से जो खुशबू आएगी ना तो पूरे घर में इसकी खुशबू आ जाएगी। मतलब जब अच्छे से भुन जाएगा ना तभी बेसन में से अच्छी सी खुशबू आएगी और लाल जैसा हो जाएगा बेसन। बस इतना भूनना है हमें। तो थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें भूनना है और हल्के हाथ से भूने। जब हमारा बेसन भुनने लगेगा ना अच्छे से तो ये घी छोड़ने लगेगा और ये देखिए घी छोड़ने लगा है। जितना मैंने इसमें घी डाला था ना उतना अलग से आ गया है। तो अब बेसन भुन गया है और इसको मैंने अलग से रख दिया है। और अब मैंने दूसरे पैन में लिया है थोड़ा नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा मैंने लिया है लगभग दो कप। नारियल का बुरादा लेने के बाद में इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर मैं हल्का सा गोल्डन ब्राउन करने तक भूनूंगी। तो मैं आज तीन तरह के लड्डू बनाऊंगी और एक चीज़ और बनाऊंगी, जो भी बनाऊंगी आपको आगे शेयर करूंगी। तो नारियल का बुरादा भी भुन गया है और वो पैन भी मैंने अलग कर दिया है। अब तीसरी चीज़ की तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए मैंने कढ़ाई में लिया है थोड़ा सा देसी घी और उसके अंदर डाला है लगभग आधा किलो मावा या खोया। तो आधा किलो से थोड़ा सा कम था। तो ये इतना खोया मैंने डाल करके इसके अंदर बिल्कुल इसको क्रम्बल कर लिया है और बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें इसको भूनना है। भूनना इतनी देर तक है जितना कि हमारा ये हल्का सा ब्राउन हो जाए और इसका कच्चापन निकल जाए। आपको जितनी ब्राउनिंग रखनी है आप उस हिसाब से कर सकते हैं। मैंने इसको हल्का बादामी सा रहने तक भूना है और इसमें आपको कम से कम पाँच से सात मिनट लग जाएंगे अगर आप मीडियम फ्लेम पर भूनते हैं। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप मीडियम फ्लेम पर ना भून करके लो फ्लेम पर भूनेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से भुनेगा। और भूनने से पहले ना इसमें दो चम्मच देसी घी ज़रूर डालना चाहिए, जिससे कि हमारा ये जो मावा या फिर खोया है ये लगे ना या फिर जले ना। तो देखिए मावा भी मैं भून रही हूँ, साथ ही साथ मैंने चौथी रेसिपी के लिए दूध चढ़ा दिया है गैस के ऊपर, बिल्कुल सिम फ्लेम पर। फुल फैट क्रीम मिल्क लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। तो मैंने यहाँ पर लगभग आधा किलो के करीबन दूध लिया है और उसको मैंने लो फ्लेम पर रख दिया है पकने के लिए। और मावा मेरा भुन गया है, देखिए कुछ इस तरीके से लग रहा है, बिल्कुल ब्राउन हो गया है। अब इसको मैंने ठंडा करने के लिए रख दिया है एक प्लेट में। और जो मिल्क मैंने बॉईल करने के लिए रखा था ना, इसके अंदर मैंने शुगर डाल दी है, मैंने डाली है ब्राउन शुगर। तो ब्राउन शुगर डालने के बाद में इसको अच्छे से मिक्स करना है और उसके बाद में मैं फ्लेवर के लिए डालूँगी थोड़ी सी इलायची पाउडर। कूट करके मैंने इलायची को डाल दिया था और इलायची पाउडर डालने के बाद में मैं इसके अंदर डाल रही हूँ लगभग एक कप मखाना। तो मैं बना रही हूँ मखाने की खीर और मखाने की खीर ये मैं थोड़ा डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ। आप इस तरीके से बना करके देखिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें मैंने इलायची डाली है, शुगर डाला है, ब्राउन शुगर और मखाने डाले हैं। अब इसको अच्छे से चलाऊँगी और थोड़ा देर तक पकाऊँगी। जब लगभग पाँच से दस मिनट पक जाएगा तब मैंने इसके अंदर डाले हैं कुछ ड्राई फ्रूट, जिसमें है किशमिश, बादाम और मेलन सीड्स। वो डालने के बाद में थोड़ा और पकाया और इसके अंदर डाल दिया है लगभग एक चम्मच मैंने वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड लिया, उसको मैंने थोड़ा सा पानी में घोला था और वो डाल दिया है। इससे हमारा जो ग्रेवी रहेगी ना, जो खीर जो रहेगी, वो थोड़ी सी थिकनेस आएगी उसमें और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। अब इसको बिल्कुल सिम फ्लेम पर हमें पका देना है। अब ये देखिए, जो चीज़ें मैंने भूनी थी, नारियल का बुरादा भूना था, मावा भूना था और मैंने भूना था बेसन को, तो इन तीनों के अंदर मैं डाल रही हूँ इलायची पाउडर। काफ़ी सारी इलायची मैंने लेकर के कूट ली थी और इनका पाउडर बना लिया और इन सब के अंदर मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है। और अब मावे के अंदर डाली है मैंने किशमिश और ये जो नारियल है उसको अभी ऐसे ही रहने दिया है। तो अभी मैंने क्या किया है, जो मावे के अंदर मैंने इलायची पाउडर और किशमिश डाली थी ना, उसी मावे में, भुने हुए मावे में मैं डाल रही हूँ पाउडर शुगर। पाउडर शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितनी आपको मीठा चाहिए उस हिसाब से। मैंने लगभग आधा किलो मावा में तीन से चार चम्मच पाउडर शुगर डाला है। इसको थोड़ा हल्का मीठा रखा है मैंने। और इस तरीके से मैं इसको पहले अच्छे से मसल करके मिक्स कर लूँगी, क्रम्बल कर लूँगी और इसके लड्डू बना लूँगी। अब क्योंकि गणपति भी आने वाला है, गणपति फेस्टिवल नेक्स्ट वीक है, तो अगर आप चाहें तो जो मोदक का सांचा होता है ना, उसके अंदर ये मावे के मोदक बना सकते हैं। और इसी तरीके से आप, मैं तो लड्डू बना रही हूँ ना, आप ये सभी चीज़ों के मोदक भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, इसके अंदर मैंने क्या डाला है, जो दूसरा वाला रेसिपी नारियल का है, तो भुने हुए नारियल के बुरादे में मैंने एक ड्रॉप, दो ड्रॉप डाला है थोड़ा सा फूड कलर ग्रीन कलर का, और डाली है थोड़ी सी पाउडर शुगर, और बाकी डाला है मैंने कंडेंस मिल्क। कंडेंस मिल्क हमें इतना डालना है जितना कि ये हमारा बाइंडिंग इससे अच्छे से हो जाए।
अब इसको अच्छे से मसल लेंगे खूब देर तक और मसलने के बाद में इसके भी मैंने लड्डू बांध लिए हैं। अब देखिए, मैंने जैसे कि आपको पहले बोला कि मैंने तो लड्डू बनाए हैं, आप मोदक जो सांचा आता है ना मोदक बनाने वाला, उसमें डाल करके इन सभी मिक्सचर को आप मोदक भी बना सकते हैं। ये नारियल और मावे के लड्डू तैयार हो गए हैं और अब बारी है बेसन के लड्डू बनाने की। तो बेसन को देखिए भूनने के बाद में इतना ठंडा कर लिया है, बिल्कुल ठंडा नहीं करना, हल्का सा गुनगुना रहेगा ना तभी इसके लड्डू बनाने हैं। इसके अंदर मैंने सिर्फ इलायची पाउडर डाला है और पाउडर शुगर डाली है और इनको डालने के बाद में अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने मसल करके। और चूँकि इसके अंदर घी ज़्यादा डाला था तो इसमें लड्डू बनाने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इस मिक्सचर को 10 से 15 मिनट के लिए अगर फ्रिज में रखेंगे ना तो थोड़ा सा सेट हो जाएगा, फिर आप लड्डू बांध सकते हैं। मैंने इसकी बना ली है, बेसन की बर्फ़ी बना ली है और लास्ट में मैंने इसके ऊपर थोड़े से कटे हुए बादाम लगा दिए हैं। आप चाहें तो पिस्ता भी लगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा देखने में सुंदर भी लगेगा और टेस्टी भी। तो देखिए अभी तैयार हो गए मेरे मावे के लड्डू, बेसन की बर्फ़ी और मेरे नारियल के लड्डू। साथ ही साथ ये देखिए ग्रीन कलर के नारियल के लड्डू हैं। उसके अलावा मैंने बूंदी के लड्डू जो थे वो मार्केट से मंगाए थे और बन गई मेरी मखाने की खीर। तो ये सभी पांच तरह के भोग आज मैं कान्हा जी को लगाऊंगी। स्पेशल थैंक यू मेरी तरफ से कान्हा जी के लिए, क्योंकि उन्होंने मेरी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व की।
भोग बना करके रख दिए हैं मैंने, साढ़े सात बज गए हैं और पूजा करने के लिए थोड़ा सा देर हो गई है। तो बस अब जल्दी से मैं अपने लड्डू गोपाल जी की कृपा से ये सारा काम हो गया है। तो लड्डू गोपाल जी को आज लड्डू का भोग लगेगा इन सारे प्रसाद का जो भी मैंने बनाए हैं। फिर आपसे मिलती हूँ।
दोस्तों यहाँ पर मैंने ये जितना भी प्रसाद बनाया था उनको दो थाली में लगाया है, यानी कि दो थाल लगाए हैं, एक मेरे कान्हा जी का और एक बाकी सारे भगवान जी का। क्योंकि जो सारे भगवान जी को भोग लगाते हैं हम उसमें तुलसी पत्र नहीं डालते हैं और कान्हा जी जो हैं वो बिना तुलसी पत्र के भोग स्वीकार नहीं करते। तो मैंने कान्हा जी के भोग में सभी जगह तुलसी पत्र रख दिया है और सारे भगवान जी के जो भोग है उसमें मैंने तुलसी पत्र नहीं रखा है।
ये भोजन चाख्यो हरि ये अमृत हो जाए, अमृत भोजन पाए के तेरा दास अमर हो जाए। मेरा इसमें कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा, तेरा तुझको सौंप के क्या लागे है मेरा। सभी।
तो दोस्तों आज बस शेयर करनी थी अपने दिल की कुछ बातें आपके साथ में। आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। कुछ भी अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं आपसे जल्दी मिलूंगी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए BE Happy Be Active, अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए।